तो बच्चों अभी तक सिक्वेंस सीरीज में काफी सारे कॉंसेप्ट अमनों ने देखे और समझे अगर आप पहली बार इस वीडियो को देखते हैं तो आप इससे पहले सिक्वेंस सीरीज की पूरी सीरीज पूरे लेक्चर्स को आप देख लीजए वहां पर हमनों ने और मिस्लेनिय सीरीज एजी पी इनके सारे कॉंसेप्ट वहां पर डाले हुए हैं दिये हुए हैं आप उनको कंप्लीट कर लीजए आज इक इंपॉर्टन सेक्शन पर हम लोग बात करेंगे बहुत ही अच्छे कोशन बनते हैं कोडिटिक एक्वेशन और प्रोगेशन दोनो को कंबाइन और लॉजिकल अबिल्टी इन तीनों चीज़ों को कंबाइन होके ऐसे कॉंसेप्ट पर आज बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टन और बहुत ही बार कूछा जाता है और सौटकट भी इसके देंगे हम लोग जिससे कि आप सहस तरीके से लगा पाएं ठीक है कुष्ण को हम लोग इतनान से पढ़ते हैं आधारित कुष्ण से एम और जीम अर्थमेटिंग में और जामेटिंग में इनका कॉंसेप्ट हम लोग डिसकस कर चुके थे बेसिक कॉंसेप्ट दे चुके थे आप उसको देख लिजे या कहीं से प्रिवाइस कर लिजे ठीक है हमान चल ले हैं कि इतना आपने कर चुके तब ही आप अच्छे से सीख पाएंगे थोड़ा सा फिर भी हम लोग पीछे जाते हैं जिससे कि आप एम आफ एक आवबी निकालेंगी तो जितने भी नंबर्स का एम निकालें आप उन नंबर्स को सिंपल एड़ करिए और जितने हुँ चार हो एमो तो उन संख्या से आप डिवाइट कर देंगें कि इसको कैप्टेल ए से बोलता है जो कैप्टेल करते हैं जीयम के बारे में अगर देखंगे गीमेट्रिक में जिसको उन आप जीसे इनोट करेंगे यहाँ पर सम करना था है हा यहाँ पर हम उनका प्रोडक सकते हैं तो हमने बोला था कि तीन नंबर भी हों तो तीनों को आप जोड़कर तीन से डिवाइट कर सकते हैं चारों को जोड़कर चार से डिवाइट करेंगे और एन नंबर को जोड़कर एन से डिवाइट करेंगे अगर दो number हैं GM के लिए तो दोनों का product square root लेंगे तीन number तीनों का product cube root लेंगे और ऐसे ही n numbers हों तो n numbers में सारे n को आपस multiply और nth root लेंगे बहुत simple हो गया पहले बातों को हमने फिर से repeat किया अब इस information को base बनाकर हम इस questions को पढ़ेंगे और इस question को solve करेंगे इससे concept generate करेंगे उस concept को हमनों directly यहाँ पर apply करेंगे और उसको हमनों sort cut बोलेंगे तो आपके सामने concept है question के form में और उस concept को application यहाँ पर है तो इससे क्या होगा कि आप अगर यह lecture last तक देखेंगे तो आपको ऐसे questions फटा फट अब लगा ले जाएंगे ठीक है तो इसलिए last तक बने रहे है सुरुआत करते हैं थोड़ा समलोग पर concept पर जाएंगे और यह बाद questions को भी पढ़ते हैं capital A capital Z arithmetic mean और geometric mean है दो numbers के बीच में arithmetic mean और geometric mean है जैसा कि यहाँ दो numbers का arithmetic mean और geometric mean हम calculate कर चुके हैं यह बात आप calculate कर लीजी numbers A और B suppose किये गए है यहाँ पर numbers अभी नहीं दिये गए बट arithmetic mean और geometric mean दिया गया है उसको हम बाद में discuss कर रहे हैं find the equation whose roots are A and B roots are A and B तो हम लोग quadratic की बात को थोड़ा सा repeat करते हैं जिससे कि आप quadratic की बूली बातों को फिर से यहाँ तक लापाएं quadratic equation AX square plus BX plus C बराबर 0 जहाँ पर A not equals to 0 ABC real हमें पता है कि अगर इसके roots alpha बीटा हूँ तो alpha plus beta minus B upon A हुआ करता था और alpha into beta C upon A के बराबर हुआ करता है आपको इतनी बात याद होने चाहिए शीदराचा लगाते थे हम लोग या simple factor करते थे यानि कि quality दी गई है तो हम लोग roots के sum और roots का योग roots का multiplication और roots के बारे में निकाल सकते हैं सहस तरीके से बसरते quadratic equation आपको दी होने चाहिए ठीक है यह information तब थी जब quadratic equation दी गई है अब यहाँ पर roots दीए गए है क्या दीए गए तो दूसरी information यह पर type 1 था अब हम type 2 पर बात करते हैं quadratic के deep में जा रहे हैं इस question को लगाने के लिए हम तो थोड़ा सा discussion करना है जिससे कि आप अगर initial level पर भी हो तो आप समझ पाएं तो alpha and beta are given कहने मदब information में हमें roots दीए गए है क्या दीए गए है अब हम इससे quadratic form करने है क्या form करने है तो simple एक formula लगाईए x square minus sum of roots into x plus product of roots इस formula के साहरे अब उस quadratic को निकाल लेंगे जैसे कि यहाँ पर alpha वीटा दिया गया है तो x square minus sum of the roots मतब दोनों roots को आप sum करिए alpha plus beta x हो गया उन दोनों का product करिए alpha into beta बराबर 0 ठीक है इस formula से आप directly quadratic equation form कर सकते हैं बसरते उनने बोला कि दिया गया गया है roots दिये गये हो ठीक जैसे कि यहाँ पर थोड़ा सा ले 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 लेते example कि find equation whose roots are 1 and 3 1 and 2 suppose 1 or 2 roots दिये गये हैं quadratic बनानी x square minus sum of the roots 3x और product of the roots 2 बराबर 0 अब इस quality को verify भी कर सकते हैं आप जानते हैं सबसे simplest form है factor आप तुरंद कर सकते हैं roots निकाल सकते हैं इसके roots 1 और 2 आएंगे तो यह information type 1 और type 2 ने quadratic equation कैसे लाते हैं quadratic equation से roots कैसे निकालते हैं roots के बारे में क्या क्या कर सकते हैं वो और अगर roots दिये गये हैं तो quadratic equation कैसे बनाएंगे जैसे कि आप इस वाले questions को relate कर पाएं तो दो information वारे basic थी यह हमें आने चाहिए थी यह आने चाहिए थी अब दोनों को combine करेंगे और उससे हम लोग question को solve करेंगे ठीक है तो अभी तक दो information में देखी कि दो numbers दिये गए हैं तो AM कैसे निकालेंगे आपने निकाल लिया होगा रूट्स दिये गए हैं तो quadratic कैसे बनाएंगे और quadratic से रूट्स कैसे निकाल लेंगे साइध यह आपने सहस तरीके से सीख लिया अब दोनों information को मिला कर इस वाले questions को चलिए देखते हैं ठीक अब तो सही ना अब ऐसा कुछ नहीं हम तो पहले सोचते थे अब ऐसे बताते हैं उनको दाएंगे तो इस information को collect करके हमें यहाँ पर equation मनानी क्या बनानी है अगर आप questions को सही से पड़ेंगे तो यहाँ पर equation मनानी है equation को roots A और B हैं ठीक तो अभी पहली वाली information जब alpha और beta roots दिये गए थे X square minus A plus B X plus AB बराबर 0 इतना हुआ था कि नहीं हुआ था बस बसरते वहाँ पर क्या alpha बीटा था यहाँ पर A और B हैं अब इस information को आगे ले जाते हैं कि यह जो A और B हैं A और capital G arithmetic mean हुआ A हमारा क्या है arithmetic mean और G क्या है symmetric mean है कि नहीं वो arithmetic mean और geometry mean किन का है small A और small B का तो AM of A कामा भी जिसको हम बोलना है capital A दोनों numbers को जोड़ेंगे और दो से divide करेंगे GM of A कामा भी जिसको बोलना है capital G हम दोनों को multiply करेंगे power 1 by 2 रखेंगे इतनी information अभी हमने बताई थी अभी तुरंट इतनी याद होना चाहिए आप देखे A प्लस B और A यह वाली information यहां से निकालेंगे और यह वाली information यहां से निकालेंगे अब दोनों को अगर collect करेंगे इसको यहां ले जाए तो हमारी A प्लस B बराबर हमारे पास आ गया 2A और पावर को इदर ले जाएं तो A भी बराबर आ गया G square देखे हमें दो information चाहिए थी some of the roots और product वो हमने arithmetic mean और geometric mean के form में लेके आ गये आप देखें क्या हमारा changes आएगा x square minus 2A x plus g square किससे हमारा हुआ क्या कि अब हम quality equation तब बना सकते हैं जब हमारे पास roots ना पता हो के उनका am और gm पता हो और यह ऐसी equation है ऐसा relation है जो arithmetic mean geometric mean को एक साथ relate करती है relation between arithmetic mean and geometric mean is this okay this equation से relate होता है बहुत important है इसको हम देखते हैं कि कैसे यहां पर कर पाएंगे directly हम लोग करने वाले देखिए 5 of 4 arithmetic mean और geometric mean और numbers है ठीक है यहां पर A और B वो numbers नहीं दिये गए उनके arithmetic mean और geometric mean दिया गया तो arithmetic mean को क्या बताया था capital A that is 5 और geometric mean G that is 4 आप उसने बोला कि quadratic equation बताईए वो quality equation निकाल ली है जिसका roots these numbers मतलब roots क्या हो वो numbers जिनका arithmetic mean और geometric mean दिया गया है जो arithmetic mean 5 और 4 दिया गया है उन जिन numbers का दिया गया है उन numbers को as a roots मानके quadratic equation बनानी है तो हमने सीधे अपने बताये गया थी x square minus 2 A x a plus z square ब्राबर 0 तो x square minus इसका double करेंगे तो 10 x a plus z square that is 16 ब्राबर 0 यहां पर हो पाड़िटिक बन गई ओके यह चीज़ बहुत ही simple देखा होगा last में आपने कि अगर इतनी बात पर ध्यान दे तो कितना easy है कितना सहज है एक simple सा जो मतलब हमारी ऐसे simple हम लोग पूछते हैं नॉर्मली बात चीथ में questions लेके आते हैं उसी तरीके questions को हम लोग discuss करते हैं जैसे लोग कहते हैं कि भाई ऐसे दो number बताईए ऐसे दो number बताईए जिनका sum जिनका sum 8 हो और जिनको multiply करें तो 12 आ जाए ठीक है जैसे मैं इसको question के form में लिखता हूँ find those numbers whose sum is 8 and product of these two numbers is 12 okay easy है but देखते हैं कि अगर ये basically अगर आप अभी तक predict करड़ गए होगे but ऐसा कोई number ऐसे typical आ जाए तब आप ना सोच पाएं ठीक है तो यहाँ पर alpha plus beta उन दो number का sum 8 दिया गया है alpha into beta 12 दिया गया है तो x square minus 8x plus 12 बराबर 0 तो इनका factor करेंगे तो x minus 2 x minus 4 बराबर 0 तो x बराबर 2 कामा 4 आप इन दोनों को number को sum करिये या product करिये आपको वो मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा जाए गराद हो गया ठीक सम 6 6 ओक थोड़ा सा है था human calculation mistake कोई भी कर सकता है इसमें कोई ऐसी बात नहीं है ठीक है 2 कामा 6 हाँ अब ऐसे इसको देखो थोड़ा प्रेट करते हम लोग find those numbers whose am is 4 and gm is root 12 तो हमने कहा कि यहाँ पर वो साथ दो numbers निकाल ले है जिनका arithmetic mean 4 हो और arithmetic mean root 12 हो तो हमने सीखा यहाँ पर दिया गया है basically a दिया गया है 4 और g दिया गया है root 12 इन दोनों को relate करने के लिए एक info देखा है x square minus 2ax यह ऐसी equation है जो दोनों को relate करती है x square minus 8x plus root 12 को square करेंगे 12 हो जाएगी अब इसको हम चाहें तो आप जानी रहें arithmetic mean geometric mean harmony mean के बहुत सारे concept ऐसे हैं जो important है अगर आपको लगता है तो इस वाले concept को आगे तभी बढ़ाएंगे जब आप वहाँ पे अगर लिखेंगे हमने बोला ही है कि मुझे बहुत ज़्यादा इस बात के expectation नहीं कि आप हमारे इस session को like करें वहाँ पे लिखें कि बहुत अच्छा है इस type के comment से मुझे कोई बहुत ज़्यादा मतलब कुछ भी करते हैं तो उसका reflection जरूर होना चाहिए अगर reflection नहीं आता है तो हम जान नहीं पाते हैं कि हमारी बात proper way में पहुंच पार ही कि नहीं पहुंच पार ही ठीक है तो properly जो लोग इसको follow कर रहे हैं जो भी है जो भी चीज़ों को follow कर रहे हैं उसमें हमने हमेशा बताया कि क्या अच्छा हो सकता है कुछ लोग हर session में बताते हैं मुझे suggest करते हैं कि इस यह करना चाहिए अभी भी मैं update कर रहा हूँ अभी बहुत अच्छा और हो सकता है तो जो लोग उनसे मैं request नहीं कर रहा हूँ ना यह मेरी request है केवल ओ केवल एक अच्छे प्रयास के लिए एक अच्छे भावना के साथ एक आसा है आपसे कि अगर आप दूर बेटे हैं और हमने मावला क्लासेस ने अगर यहां तक प्रयास किया है तो साथ पुरी साल में conclusion निकल गया आएगा तो उस conclusion में आप भरुसा रखते हैं आप चाहते हैं कि महां तक हम पहुंचें एक नया इतियास बनाएं तो आप लास में जब लास में पहुंचें तो अपनी feedback और क्या demand है आप रखें तभी हम इसको अपडेट करेंगे अधरवाइस हम इसी रूटीन पर चलते रहेंगे जो चीज अपडेशन में आएगी तभी इसके वारे में आगे विचार करेंगे तो जो भी आप demand है आप निस्पच्चता से महा रखें हम चीजों को अपडेट करने के बारे में सोच रहें अभी आगे को ऐसे बढ़ना है तो demand पर जाएंगी थैंक यू बहुत सारे बच्चों को जो यहां पर जुड़े हुए हैं जो निस्पच्चता से अपनी बात रखते हैं जो भी एक कट बर्ड भी हो ऐसे बर्ड भी होते हैं तो मुझे इसमें कोई तकलीफ नहीं है आप रखते रहिए आगे हम लोग फिर से एक नया प्रयास करेंगे